नमस्कार दोस्तों मैं हूँ मनीश और आप देख रहे हैं फिल्मी पीट दोस्तों बॉलीवूड फिल्म इंडस्ट्री में ऐसे कई सारे कलाकार हुए हैं जो रातो रात स्टार बन गए और ऐसे भी कई सारे कलाकार हुए हैं जो रातो रात इंडस्ट्री से ही बाहर हो गए इनी स्टार्स में अब एक नया नाम जुड़ गया है जो कभी अक्षे कुमार जैसे कलाकारों के साथ काम कर चुका है लेकिन आज पेट पालने के लिए सेक्योरिटी गाड की नौकरी करने के लिए मजबूर है हम बात कर रहे हैं पांच, गुलाल और पटियाला हाउस में काम कर चुके कलाकार सवी सिद्धु की जो आजकल मुंबई में एक सेक्योरिटी गाड का काम करने के लिए मजबूर है फिल्म कमपैनियन ने हाल ही में सवी सिद्धु से बात की जिसमें उन्होंने बताया कि उनके पास कभी बहुत सारा काम था लेकिन आज वो अपना पेट पालने के लिए गाड की नौकरी कर रहे हैं सवी सिद्धु के अनुसार स्ट्रगल के दिनों में मुझे अनुराख कश्यप मिले जिन्होंने मुझे फिल्म पांच में काम दिया ये फिल्म कभी रिलीज नहीं हो सकी इसके बाद अनुराख के साथ मैंने ब्लैक फ्राइडे में काम किया जिसमें मेरा रूल कमिशनर समर का था यश्राज बैनर और सुभाश खही के साथ भी सवी सिद्धु ने काम किया कई प्रेडिूसर्स ने उनको एप्रोच किया और फिर वो बॉलिवुड में काफी काम करते नजर आए देस्तता के कारण उन्होंने सोचा कि ब्रेक ले लूँ और फिर आराम से लोट कर काम करना शुरू करूँ लेकिन उपर वाले को कुछ और ही मनसूर था सवी के अनुसार जिस समय वो लगातार फिल्म इंडस्ट्री में काम कर रहे थे उसी समय उनकी तबियत आचानक खराब हो गई और उसी दोरान उनकी पत्नी की भी मृत्ती हो गई पत्नी के बाद उनके पिता, साथ सचुर और साला भी स्वरगवासी हो गई इसकी वज़ा से वो जिन्दगी में बिलकुल अकेले रह गए अनुरा कश्यप ने भी सवी सिद्धू के बारे में सोशल मीडिया पर लिखा उन्होंने कहा कि दुनिया में कई ऐसे कलाकार हैं जिनके पास काम नहीं है मैं सवी का सम्मान करता हूँ, उसने हार नहीं मानी और सम्मान के साथ अपनी जिन्दगी जीने का फैसला किया नवाजुदीन सिद्धी की भी एक जमाने में वाच्मेन का काम कर चुका है मैंने भी वेटर का काम किया है मैं एक ऐसे एक्टर से भी मिला था जो सड़क पर भेल पूरी बेच रहा था वैसे दोस्तों आपको एक बात बताएं हम लोग बॉलिवुड के ग्लैमर की तरफ ही नजर डालते हैं लेकिन इसका एक सिहा पक्ष भी है खैर सवी अभी सेक्योरिटी गाड की नौकरी करते हैं बारह गंटे की इनकी शिफ्ट होती है अभी तो सवी के पास डारेक्टर और प्रोड्यूसर से मिलने तक के पैसे नहीं है फिल्मों को वो बहुत मिस कर रहे है फिर भी सवी सिद्धू ने अभी उम्मीद नहीं छोड़ी है वो रुपए इकठा कर रहे है जैसे ही उनके पास पैसे हो जाएंगे वैसे ही वो दोबारा फिल्मकारों से काम मागने जाएंगे सवी के अनुसार उनकी जिन्दगी की एंडिंग भी फिल्मों की तरह हैपी ही होगी